ओन करके आपको हारले डेविट्सन का यसे लोगो मिलेगा वाई सहाब सिंगल सिलेंडर की गाड़ी है इतना पावर दिया है ना इसमें यह देखो गाइस फॉल पावर वाई इसका कॉंट्रास देखो गोल्डन फिर यहां पे औरेंज स्ट्राइब यह 3D लोगो हाली चाहिए एक कम बजट में किसी को बाइक लेना है अच्छा एवरेज चाहिए एक अच्छा ब्रेंड चाहिए तो आप लोगों को हाली डेविट्सन में है ना मिल जाएगा जाएगा बाइब आप अप्तरून तो एच और एवरेण आप यूटूब चैनल प्राजर बांदे तमनल एंटाइटल देखे आप लोगों को तो पता ही चंगिया होगा कि आज के इस व्लोग में में आपको देने वाला हो रिव्यू डीटेल वीडियो रिगाडिंग एक्स 440 Harley-Davidson the new Harley-Davidson X 440 motorcycle developed in collaboration with Hero Motorcom India's biggest two-wheeler company लोगों के faces इते हपी थे इसके innovation इसके technology पे इंडिया में X 440 Harley-Davidson the first single-cylinder motorcycle comes out in almost five tickets also marks an entry for hero into middle weight segment currently by Royal Enfant इसका इतना भी detail होगा मैं आप लोगों को बथाने की कोशिश करोगा सुगाइज अभी स्टार्ट करते हैं आगे सही स्टार्ट करता हूं मैं headlight से स्टार्ट करता हूं एक बर यह ना मैं आपको on करके दिखाता हूं यह देखो क्या ही मस लग रहा है मतलब on करके ना आपको ऐसे DRL जलते हो मिलेगा बंद कर देता हूं मैं इसके जो सस्पेंशन है 43 mm यूस्टी फोक सस्पेंशन है वाई इसके अलॉइबल देखो बिरको काफी अच्छे लगे इसके अलॉइबल क्या ही मस लग रहा है आगे की टायर की बात करूँ ना सो आगे का टायर MRF का है और डिसके 320 mm का है फ्रॉन डिसक बाइब्रे के क्यालिपर्स लगे इसके इंजिन की बात करूँ ना शोदिस और ओएल गूल्ड इंजिन इसका जो पीछे का सस्पेंशन है ना इस इस ट्विन शोक एब्जॉर्बर सस्पेंशन इसके पीछे की टायर की बात करूँ ना तो पीछे का टायर इसका MRF का है 140 70 17 इसकी साइज है ट्यूबलेस टायर है इसके डिस्क की बात करो तो 240 mm का इसका डिस्क है बाइब्रे के कैलिपर से इसको बोडी का हर एक पार्ड टैंक हो मदगाड हो या फिर यह साइड पैनल हो पीछे का मदगाड हो यह सारा मैडल से बाइब पीछे से कुछ ऐसे लगती है यह देखो अभी देखो क्या ही मस लग रहे है पीछे से यहाँ पे बहुत ही फूर्सत से काम किया इतना स्पेस थोड़ा यह ब्रेक लाइड के लिए यहाँ पे सेडल गाड लगा है इसका साइलेंसर देखो यहां से निकला है बतलब यहां से निकला नीचे से गया और फिर यहां से निकला तो इसकी चावी देखो यह चावी इसकी कुछ ऐसे दिखती है इसको ओन करते ओन करके आपको हारले डेविट्सन का ऐसे लोगो मिलेगा इसका सिटिंग पोजिशन है देखो कुछ ऐसे मतलब यह टाइप आफ इसके का इसे यह पर होता है स्क१िन जो फॉपर होता है यह इसका जो हैंडलिंग एना यह विडल फै एक बरविट इना में आप लोगों इसका एक्सॉस नोट अदे तो वाँ प्रे क्या ही है वाई यह एक्शार्स नोड इसका ना मुझे काफी अच्छा लगा वह भी इसका राइडिंग पर्फॉर्मेंस चेक करते हैं हाइवे कनेक्ट होगा यहां से 10-15 मिट में चला लेता हूँ हाइवे पर फिर आप लोगों को इसका हाइवे पर्फॉर्मेंस बता था हूँ बहुत ही अच्छा पिक अप लगा मुझे इस भाई का वाई इसका जो पावर है ना 27 भी एच्पी एड 6,000 रपीम ओ माइग गॉड इसका जो टॉर्क है ना विच इस 38 एनेम एड 4,000 रपीम वाई सहाब सिंगल सिलिंडर की गाड़ी है इतना पावर दिया है ना इसमें यह जो गाइस फॉल पावर भाई बहुत अच्छा पिकाप है इसका इसका है इसका हैंडल राइजर देखो यह कंपनी फिटेड ही लग मतलब आयम 59 मेरी हाइट 59 है मुझे तो लगता है ना 56 भी इस पर आराम से बाइक चला सकता है मतलब काफी नीचे है बाइक है इसका जो ग्राउंड क्लेरेंस है विच इस 170 mm हाइवे परफॉर्मस देने का कभी-कभी ऐसे लगता है ना कुछ फाइदा ही नहीं है देखो कितन सारी ट्रैफिक है हाइवे भी सीटी जैसे लगते है मुंबई में बट इसका मैं आप लोगों को बताओ इसका सीटी में ना हैंडलिंग है ना काफी अच्छा है यह देखो इजी तू गो कहा से भी कैसे भी निकलती है इसके ब्रेकिंग की बात करूँ ना मुझे इसके ब्रेकिंग है ना काफी अच्छे लग है ड्यूल चैनल यह ऐसे यह देखो फ्रंट और रेर यह देखो रेर भी दोनों भी ब्रेक इसके ना काफी अच्छे इसका हैंडलिंग काफी स्मूथ है वाई मतलब लॉंग टूरिंग भी करोगे ना तो आपको इतना स्ट्रेस नहीं होगा यह देखो आप अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हो अपनी बाइक को इसका जो फ्यूल कैपसिटी है ना विच इस थर्टीन लीटर काफी अच्छा है फ्यूल कैपसिटी इसका मतलब थर्टीन लीटर तो चाहिए ही यह देखो अभी इसका ब्रेकिंग बताता आप लोगों को यह देखो वाव इसका कॉंट्रास देखो गोल्डन फिर यहां पर औरेंज स्ट्राइब यह 3D लोगो हाली डेविट्सन का मैट ब्लैक कलर काफी अच्छा धासू रेट्रो लुक दे रहा है वाई इसका कॉंट्रास है ना बहुत ही मस्त है भाई हाली डेविट्सन बाईक इसका एवरेज भी काफी अच्छा है 25 से 30 तक आप लोगों को इसका एवरेज मिल जाएगा देखो 440 सीसी की बाईक है उसमें आप लोग इतना एक्सपेक कर सकते हो 25 से 30 अगर अच्छे से मेंटेंड रखते हो तो काफी कमफरेबल लगा मुझे इसका सिटिंग पोजिशन इसके वायरिंग को न और अच्छा कर सकते थे इन लोग हाली डेविट्सन एक बहुत ही बड़ा ब्रैंड है हीरो भी है अभी उनलों का कॉलाबरेशन हो गया है मुझे फिर भी लगा ऐसे यह वायरिंग पाथ है यह देखो यहां पे भी और अच्छा कर सकते थे जहां पे आप लोगों को में डीटेल दे रहा था न एस भाई के र लोकेशन तो फिर मैं आप लोगों को ना प्रॉपर इसका है ना लोग बताने के कोशिश करता हूँ इसमेना तीन वेरियंट आते एक तो जाता है डेनिम सैकिंद विविड तर्ड इस डेनिम वेरियंट में आपको स्पोक वील मिलेगे मीड वेरियंट में एनस वेरिड में ने डेंट में मैट ब्लेंड में आपको अलाउय विल मिलेगे इसमेट बिवाख सारे canada i self-dak है इदर फिर यहां पे हजार्ण लाइट का स्विच्ज दिया है 6 News यहां से शारे स्विचे देख़ आर आप見て आइधर है फिर यहां से यह सारी स्विच्ज देखते हैं आप यहां से आप कंसोल में और सब्सक्राइब कर सकते हैं आइधर आतलत हब बन करते हों घेया है गाड़ी चल रही है, वो फ्यूल गेज दिया है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी दिया है, हजर लेट बन कर देता होगा है, बहुत सारी चीजे, आर्टी, एम, आई, रेंज बताता है आप लोगों को सर्विस ड्यू बताता है, डेड़ आप लोगों को, यहां पर थोड़ों सा खुला पैच मिला है, मैं आप लोगों को भगा के दिखाता हूँ, यह भी ठरड़ घेर में गाड़ी चल रही है, यह फोट, यह फिफ, यह सेक्स, काफी अच्छा पावर है भाई, इसका देखो, छेग यहर है, इस बाईक में, अगर किसी को अच्छा लूक चाहिए, एक कम बजट में किसी को बाईक लेना है, अच्छा एवरेज चाहिए, एक अच्छा ब्रैंड चाहिए, तो आप लोगों को हाली डेविटसन में ना मिल जाएगा, इस फॉर 2.69 टॉप मोडल, एक शोरूम प्राइस, सिंगल सिलिंडर की भाईक है, यह, काफी मजबूत पिका पे भाई, इसका, यह, देखो, ऐसे निकल जाएगी ना, भाई, काफी लोगों को ऐसे, 200-300cc वाले के तो इतना पीछे छोर देगी ना, यह भाईक, यह लॉग राइड के लिए भी ना, काफी अच्छी हो सकती है, भाई, भाईक, इसका सीटिंग मुझे अच्छा ने लगा, इसका जो कूशनिंग है ना, बहुत हाड है, इसका पीलियन सीट को भी है, ना, बैकरेस नहीं दिया है, तो यह सब चीजे हैं इसमें, इसका एंजिन का कॉंट्रास देखो, मैट ब्लैक और क्रोम, फिर यहाँ पे गोल्डन टाइप, फिर यहाँ पे गोल्डन, मतलब, आल अराउंड जो इसको देखेगा ना, प्रॉपर भाई, बोलेगा, हाँ भाई, क्या बाइक है यह, यहाँ पे ना, इसको चार्जिंग स्लोड भी दिया है, आप यहाँ से चार्ज कर सकते हो, इसके मीरर भी है ना, काफी कम्फरडेबल है, मतलब, ऐसे मुझे स्टार्टिंग में लगा था कि, बहुत ही छोटे ऐसे मीरर दिये है, बट अभी मैं चला रहा हूँ ना, बाइक को, तो मुझे ऐसे लग रहा है कि, नहीं भाई, काफी एकदम हिसाब से दिये है, उसको, और इसका हैंडल बार देखो, काफी ऐसे ब्रॉड है, पिछले एक घंटे से ना, मैं बाइक चला ही रहा हूँ, अभी थोड़ा सा ना, मेरे थाइस पे रहा हीट मार रही है, गाड़ी गरम हो रही है, So guys, that's it for the video, hope करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, मैं शोरूम में पहुच गया हूँ, ट्रेड मार्क हीरो, मिलता हूँ मैं आपको ऐसे किसी अच्छे वीडियो में, तिल देन, बाई बाई, चेक चेक,